तो बच्चों इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास टेंथ के chapter number 11 areas related to circles का एग्जाम्पल नंबर टू। तो एग्जाम्पल टू में हमें दिया है find the area of the segment A Y B shown in the figure. एक फिगर दे रखी है हमें, उस फिगर के अंदर एक सेगमेंट दिखाया है, तो सेगमेंट का नाम दिया है ए वाई बी, जिसमें हमने ये ब्लू कलर का शेड किया है। इसका एरिया बताना है। If the radius of the circle is 21 centimetre, circle की जो रेडियस है वो कितनी दे रखी है 21 centimetre, and angle A O B equal to 120। यहाँ पर सेंटर पे जो एंगल बन रहा है वो कितने डिग्री का है 120 डिग्री का। तो हम इस सेगमेंट का एरिया कैसे निकालेंगे, उसके लिए आपको मैंने इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में एक फॉर्मूला बताया था। इंट्रोडक्शन में हमने फॉर्मूला पढ़ा था ये वाला कि सेगमेंट अगर हमें मान लीजिए माइनर वाली सेगमेंट निकालनी है तो हम क्या काम करते हैं, सेक्टर में से, जैसे ये सेक्टर था ए ओ बी सी, इस सेक्टर में से इस वाले ट्राइंगल का एरिया क्या कर देते हैं माइनस। ठीक है, ये चीज़ मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताई थी। और वहां पर मैंने आपको बताया था कि अगर यहाँ पर एंगल दे रखा हो 90 डिग्री का तो, तो बहुत सिंपल है। यहाँ पर ये जो ट्राइंगल है, इस ट्राइंगल की जगह पर हम क्या लगा देते थे one upon two base into height, क्योंकि जब 90 डिग्री का एंगल होगा तो एक बेस होगा, एक हाइट होगी, एक सामने वाली हाइपोटेनस हो जाएगी। अगर 60 डिग्री का होता था तो 60 डिग्री में हम लगा सकते हैं इक्विलेटरल ट्राइंगल का, क्योंकि फिर ये इक्विलेटरल ट्राइंगल कैसे बैठता था, यहाँ पर मैंने इसका पूरा प्रूफ बताया था कि अगर ये एंगल 60 का है तो ये वाले दोनों एंगल भी 60 डिग्री के होंगे, क्योंकि ये दो साइड इसकी इक्वल है, दोनों की दोनों रेडियस दे रखी है, तो अगर दो साइड इक्वल तो उनके अपोजिट एंगल्स भी क्या होते हैं इक्वल। वो चीज़ प्रूव हमने यहाँ करी थी। लेकिन जरूरी थोड़ी नहीं है 90 और 60 का ही क्वेश्चन आए, क्वेश्चन तो कुछ और भी आ सकता है। तो फिर वहां पर हमने एक चीज प्रूव करी थी कि अगर कोई और भी एंगल आता है तो हम क्या फॉर्मूला लगा सकते हैं, theta upon three sixty into pi r square minus r square sine theta by two cos theta by two. अब यहाँ थीटा कुछ भी दे दे, 90 दे दे, 60 दे दे, 120 दे दे, ज़्यादातर तो हमें क्वेश्चन इसके बारे में आएंगे, क्योंकि थीटा को जब हम 2 से डिवाइड करेंगे तो एक ऐसा एंगल आना चाहिए जिसकी वैल्यू हमें ट्रिग्नोमेट्री में पता होनी चाहिए। तो ये तीनों के तीनों एंगल्स पे आप इस फॉर्मूले को लगा सकते हो। इसका प्रूफ मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया था, तो हम इसी फॉर्मूले को लगाने वाले हैं। ठीक है, और सेगमेंट होता क्या है ये चीज़ मैंने आपको बताई दी अभी कि ये जो हमारा पूरा का पूरा पार्ट दे रखा है सेक्टर वाला, जैसे इस सेक्टर का नाम क्या है, ये वाला सेक्टर है हमारा, देखो मैं जिससे रेड रेड कर रहा हूं ये है हमारा सेक्टर। ठीक है, इस पूरे के पूरे सेक्टर में से हम क्या काम करेंगे, ये इतना जो ट्राइंगल है इस ट्राइंगल को क्या कर देंगे माइनस, ये वाला ट्राइंगल को माइनस कर दोगे तो ये वाला हिस्सा बचेगा। तो हम क्या काम करने वाले हैं, अभी जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया था उस फॉर्मूला को लगाएंगे और हमारे पास जो हमारा आंसर है वो आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखते हैं, अब हमें निकालना था area of the segment और वो सेगमेंट कौन सी है उसका नाम इसने बताया है A Y B, A Y B. तो उसको निकालने के लिए हम क्या करने वाले हैं, हमारे पास जो सेक्टर दे रखा है एरिया ऑफ सेक्टर, और सेक्टर का नाम क्या है ए ओ बी वाई, ये पूरा का पूरा जो हिस्सा है ये वाला, तो हम लिख सकते हैं ए ओ बी वाई में से माइनस करेंगे हम क्या, एरिया ऑफ ट्राइंगल कौन सा, A O B, area of triangle A O B. अब एरिया ऑफ सेक्टर का फॉर्मूला हम जानते हैं, वो होता है theta upon three sixty into pi R square, और area of triangle A O B की जगह पर क्या लगाएंगे हम, R square sine theta by two और कॉस थीटा बाय टू। ठीक है, ये कहाँ से आया फॉर्मूला, उसके लिए आपको इंट्रोडक्शन का पार्ट देखना पड़ेगा, वहां पर मैंने पूरे डिटेल में इसका डेरिवेशन भी करवाया है। अब यहाँ पर हम वैल्यूज रखते हैं थीटा की और आर की, और पाई की वैल्यू इसने खुद बताई है, वो क्या रखनी है हमें ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। तो थीटा कितना दे रखा है यहाँ पर वन हंड्रेड ट्वेंटी, उसके अपॉन में थ्री हंड्रेड सिक्सटी, पाई की जगह पर आ गया ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, और आर स्क्वायर, आर कितनी दे रखी है इसकी रेडियस, वो है ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन का स्क्वायर है तो उसको हम दो बार लिख सकते हैं, दो बार लिख लिया मैंने। फिर यहाँ पर आर स्क्वायर है तो twenty one into twenty one, और साइन थीटा की जगह पर कितना आ जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी, उसके अपॉन में टू। अब इस टू से एंगल ही कटेगा बस, और कुछ नहीं काट सकते हो आप। और multiply cos theta by two, तो कॉस थीटा में भी थीटा की जगह पर आ गया वन ट्वेंटी और अपॉन में टू। अब इसको कैंसिल करते हैं तो जीरो से तो जीरो कैंसिल हो जाएगा, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व एंड ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स। उसके बाद सेवन वन जा सेवन एंड सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, फिर थ्री वन जा थ्री एंड थ्री वन जा थ्री। यहाँ पर तो कट गया जो कटना था, यहाँ पर बस हम एंगल को आधा कर सकते हैं, टू से हम वन ट्वेंटी को काटेंगे तो कितनी बार जाएगा ये सिक्सटी बार, और टू से वन ट्वेंटी को कैंसिल करेंगे तो कितनी बार जाएगा सिक्सटी बार। तो यहाँ पर हमारा क्या क्या बचा, एक ट्वेंटी टू बचा, एक ट्वेंटी वन बचा, तो twenty two into twenty one minus यहाँ पर ट्वेंटी वन की ट्वेंटी वन में करेंगे तो four four one multiply by sine sixty degree and cos sixty degree. अब साइन सिक्सटी और कॉस सिक्सटी की वैल्यू आपने ट्रिग्नोमेट्री वाले चैप्टर में खूब अच्छे से पढ़ रखी है। पहले इनकी मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं, तो मल्टीप्लाई करके आएगा four hundred sixty two minus four hundred forty one into sine sixty की वैल्यू होती है रूट थ्री अपॉन टू और कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है वन अपॉन टू। अब आगे सॉल्व करते हैं इसको, तो ये हो जाएगा four hundred sixty two minus four hundred forty one root three और अपॉन में टू टू जा फोर। यहाँ रूट थ्री की वन में करेंगे तो रूट थ्री तो आएगा, और ये आ गया अपना क्या, इस सेक्टर का एरिया। अगर हमें क्वेश्चन में रूट थ्री की वैल्यू बताएगा तो आप रूट थ्री की वैल्यू भी इसमें रख सकते हो, वरना आप इसको यहीं छोड़कर आओगे। NCERT में इससे आगे भी कर रखा है, मैं वो भी बता रहा हूँ, लेकिन आपको आंसर यहीं छोड़ना है, ठीक है।
उसमें क्या किया गया है, उसमें कॉमन लिया है बाहर फोर बी और twenty two B, sorry twenty one B. तो उसको कैसे बनाओगे, आपको आंसर यहीं छोड़ना है बस, लेकिन मैं उसको भी अगर आपको आंसर ही मैच करना है तो वो भी चीज़ मैं आपको इधर बता देता हूँ। उसके लिए हम क्या काम करते हैं, four hundred sixty two multiply four और अपॉन में फोर। देखा जाए तो हमने कुछ भी नहीं करा, फोर से तो फोर कैंसिल हो जाएगा, अभी भी ये फोर हंड्रेड सिक्सटी टू ही लिखा हुआ है, लेकिन मैंने अपॉन में फोर इसलिए लिया है ताकि हम डिनोमिनेटर में से फोर कॉमन ले सकें। अब फिर minus four hundred forty one root three upon four. अब नीचे से मतलब डिनोमिनेटर में से फोर कॉमन आ जाएगा, न्यूमरेटर में से भी कुछ कॉमन लेते हैं, तो फोर हंड्रेड सिक्सटी टू किस किस की मल्टीप्लीकेशन करके आया था, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी वन। तो हम फोर हंड्रेड सिक्सटी टू को क्या लिख सकते हैं, twenty two into twenty one और अपॉन में फोर, और ये वाला फोर यहाँ पर इसके मल्टीप्लाई में आ गया। माइनस फोर हंड्रेड फोर्टी वन किस किस की मल्टीप्लाई करके आया था, ट्वेंटी वन की, तो हम लिख लेते हैं twenty one into twenty one into root three और अपॉन में क्या आ गया फोर। अब देखो इनमें से क्या लेना है हमें कॉमन, तो माइनस के इधर से और माइनस के इधर से, अपॉन में से क्या कॉमन आ रहा है फोर, और ऊपर से क्या कॉमन आ रहा है, यहाँ भी ट्वेंटी वन है, यहाँ भी ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन हमने क्या ले लिया कॉमन। अब क्या क्या बचा यहाँ पर, यहाँ पर बचा ट्वेंटी टू और फोर, तो ट्वेंटी टू की जब फोर में करेंगे तो कितना आएगा एट्टी एट, माइनस ये ट्वेंटी वन अगर कॉमन आ गया तो ट्वेंटी वन और रूट थ्री बचे, तो यहाँ पर बचा twenty one root three centimetre square. ठीक है, तो यहाँ भी पूरा सॉल्यूशन तो यहाँ भी नहीं करा, रूट थ्री की वैल्यू यहाँ भी नहीं रखी है, बिना बात की क्यों कॉमन लेना, तो आप यहीं पर ही इसको आंसर को छोड़कर आओगे। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन एग्जाम्पल नंबर टू। अगर इसमें कोई डाउट आपको लगती है तो आप कमेंट करके पूछ लेना। और ये जो फॉर्मूला है इसका डेरिवेशन एक बार देख लो ताकि आपको पता चल जाए कि ये कैसे बना है, वरना इसको याद भी कर सकते हो। एरिया ऑफ सेगमेंट हम कैसे निकालते हैं, ये ट्राइंगल का एरिया मैंने कैसे बनाया है, इस चीज़ को आप एक बार देख लो। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, ठीक है।